हेलो नमस्कार साथियों, सभी का BSR study point के यूट्यूब चैनल पर आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों पीटीटी 2024 का रिजल्ट आ चुका है। चार तारीख को आपका रिजल्ट आया और रिजल्ट के अंदर अच्छे नंबर आ रहे हैं सभी के। अब आ रही है काउंसलिंग की बारी छः तारीख से लेकर और आपकी काउंसलिंग वो चलने वाली है। आपको मौका दिया गया है एक लंबे समय काउंसलिंग का। और दोस्तों आप सत्रह तारीख से बाईस हज़ार वाली फीस वाला वो सिस्टम भी कर सकते हैं, अपवर्ड मोमेंट उनके बाद लगा सकते हैं। यानी पूरा जो महीना है आपने टाइम टेबल देख लिया होगा, पूरा महीना आपके इसी काउंसलिंग में बीतेगा। लेकिन जो क्वेश्चन आ रहे हैं उस क्वेश्चनों का सबसे पहले मैं आपको क्यों आपको जवाब दूंगा। लेकिन कुछ विद्यार्थी का वापस आ रहा है कि सर एक बार रिजल्ट के बाद की कट ऑफ का आंकड़ा है क्या, नंबर तो देखो सभी के अच्छे आ रहे हैं, नंबर तो आ रहे हैं। जिस विद्यार्थी के 260 नंबर आने चाहिए थे वो अपने हिसाब से उनके आ रहे 330 प्लस, तो नंबर तो ऊट पटांग दे दिया है, चलो कोई बात नहीं है। लेकिन इसके अंदर अब कट ऑफ ज़्यादा जाएगी क्या, ये सोचने वाली बात है। कट ऑफ की मैं बात करूँ टू ईयर की, तो टू ईयर की कट ऑफ के ऊपर बात करें अगर जनरल कैटेगरी, अगर आपके आर्ट्स कैटेगरी के अंदर अगर आपके नंबर 340 प्लस है तो आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगी। ए डब्ल्यू एस है, ए डब्ल्यू एस के अंदर अगर नंबर आपके तीन सौ तीस, तीन सौ दस प्लस है तो आराम से कॉलेज मिल जाएगी। ओबीसी की मैं बात करूँ तो ओबीसी के अंदर लगभग तीन सौ आपको तीस प्लस नंबर चाहिएगा। और लगभग बात करूँ यहाँ पर एससी और एसटी की, तो यहाँ पर लगभग आपके तीन सौ नंबर और यहाँ पर भी लगभग एसटी के अंदर दो सौ पचानवे समथिंग ये तो रहने वाली है फर्स्ट कॉलेज की कट ऑफ। सेकंड थर्ड की जो कट ऑफ है वो पहुँच जाएगी कम से कम जनरल की सेकंड लिस्ट की, सेकंड लिस्ट की कट ऑफ की बात करूँगा और थर्ड लिस्ट आएगी तो थर्ड की मैं बात करने वाला हूँ, ठीक है। ये कट ऑफ देखो पहली तो रहती है पहले कॉलेज के अनुसार पहली लिस्ट, दूसरी आपके जिले विशेष के अंदर भी मिल सकती है आपको, पहले के अंदर भी बाहर भी मिल सकती है। जिसका सेकंड लिस्ट है उनका लगभग ऐसे मानो कि जिनका भी तीन सौ प्लस नंबर है आराम से कॉलेज है वो उनको मिल जाएगी। तो यानी सेकंड के अंदर अब देखो जो कॉलेज मिलती है वो अंत तक मिल जाती है आपको दो सौ तीस प्लस तक। तो जिन विद्यार्थियों के नंबर दो सौ तीस प्लस आ रहे हैं, दो सौ तीस प्लस टू ईयर के अंदर वो क्या करवाए अपनी काउंसलिंग ज़रूर करें। साइंस बैकग्राउंड की मैं एक बार बात करूं आपके साइंस की, साइंस की तो साइंस के अंदर जनरल कैटेगरी अगर आपके नंबर तीन सौ सत्तर प्लस है तो कॉलेज अलॉट हो जाएगी तीन सौ सत्तर। ओबीसी की बात करूँ तो लगभग साढ़े तीन सौ या फिर तीन सौ साठ। ए डब्ल्यू एस की मैं बात करूँ तो ए डब्ल्यू एस के अंदर तीन सौ पचास प्लस, एस सी एस टी की बात करूँ लगभग तीन सौ चालीस प्लस और तीन सौ तीस प्लस ये कॉलेज रहने वाली है। जिसके भी साइंस में आपके लगभग दो सौ अस्सी प्लस नंबर आ रहे हैं वो कॉलेज आप काउंसलिंग ज़रूर कर लीजिए भाई।
अब आ, मैं बता दूंगा आपको, अब है ना पाँच हज़ार का चालान और साथ में कॉलेज फिल कर सकते हैं। कुछ विद्यार्थियों का कमेंट आ रहा है कि सर मेरे ग्रेजुएशन का रिजल्ट नहीं आएगा, यानी थर्ड ईयर का रिजल्ट नहीं आया, तो क्या मैं काउंसलिंग कराऊं या नहीं कराऊं, सबसे बड़ा डाउट है। दोस्तों राजस्थान के अंदर दोस्तों राजस्थान के अंदर अगर कोई भी यूनिवर्सिटी, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो सरकारी हो, कुछ भी हो, जब तक उनका रिजल्ट जारी नहीं होगा फाइनल का, तब तक जो पीटीटी की ऑफिशियल वेबसाइट है जिसके अंदर ये अभी एक महीने का पूरा काउंसलिंग का शेड्यूल दिया गया है, वो चेंज होता रहेगा और दिनांक के अंदर क्या होगी, बढ़ोतरी होगी। क्यों होगी? वो कभी नहीं चाहेगा कि हमारा घाटा हो, क्योंकि उनको पता है जब रिजल्ट नहीं आए तो घाटा है सर्वोपरि दिखाया जाता है, तो वो कभी नहीं चाहेगा। आप सभी का रिजल्ट आ जाएगा फाइनल का, तभी ये डेट रुकेगी और आपके काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो पूर्ण जरूर होगी। ये बात होगी। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जिन विद्यार्थियों ने काउंसलिंग वगैरह करवा ली है, जिन विद्यार्थियों ने काउंसलिंग वगैरह करवा ली है, अब उन विद्यार्थियों ऑल राजस्थान किया है नहीं किया है, थोड़ा वो प्रकाश सब अंदर यार प्लीज बाहर ही रहे आप, ठीक है। अब देखिए कट ऑफ की मैंने बात कर ली आपके साथ, कट ऑफ के साथ मैं बात करूंगा डॉक्यूमेंट्स की। डॉक्यूमेंट्स की तो डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको अब तो एक तो आपकी मार्कशीट कौन सी जो आपकी पीटीटी वाली थी, एक आपने जो पीटीटी का फॉर्म भरा था वो पीटीटी फॉर्म, फॉर्म के अलावा आपके यहाँ पर एक जो मार्कशीट जो रिजल्ट आ चुका है वो, इसके अलावा आपकी फाइनल मार्कशीट ये आपको चाहिएगी, ठीक है। इसके अलावा आपकी जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, आधार कार्ड, आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र, एक बैंक अकाउंट खाता होना चाहिए, बैंक में खाता, बैंक में खाता, एक आपका जो ई डब्ल्यू एस आपने बनवा रखा, जिसका ई डब्ल्यू एस है वो ई डब्ल्यू एस, जाति प्रमाण पत्र छः महीने पुराना नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट है हस्ताक्षर, पाँच चार फोटो चाहिएगी, ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप तैयार कर लो, ठीक है। जो पहली काउंसलिंग उसमें तो दो तीन डॉक्यूमेंट्स जैसे मार्कशीट है या फॉर्म वगैरह है, ये नंबर कितने हैं वो पूछ लेंगे, दो तीन चीज़ आधार कार्ड वगैरह। इसके अलावा जो अगली आपकी लंबी काउंसलिंग होगी जिसके अंदर आपको मैं बता दूं बाईस हज़ार का कॉलेज मिलने के बाद आपको आपको जो काउंसलिंग करवानी पड़ेगी, कॉलेज मिलने के बाद के अंदर जैसे अलॉट होगी तब आपको क्या करवानी पड़ेगी, कॉलेज अलॉटमेंट आपका हो जाएगा, उनके बाद आपको रिपोर्टिंग करवानी है। इसको क्या बोलते हैं, रिपोर्टिंग। रिपोर्टिंग करवानी, तो ये रिपोर्टिंग के डॉक्यूमेंट रहेंगी जो ऑनलाइन भी सबमिट होगी और ऑफलाइन भी सबमिट होगी। तो आपने जो एग्जाम की बात की है कि मेरा फाइनल का रिजल्ट अभी तक नहीं आया, तो वो रिजल्ट वाला प्रोसेस मैंने बता दिया है। कट ऑफ का आंकड़ा सिलसिला है वो मैंने बता दिया है। साथ ही बता देता हूँ कि राजस्थान के अंदर पीटीटी का जो एग्जाम हुआ है ये सबसे सटीक और अच्छा परिणाम रहा। सबके नंबर अच्छे आ रहे हैं। जिन विद्यार्थी के 270 प्लस की बात हो रही है उनके नंबर आ रहे हैं 330 प्लस, तो कहीं ना कहीं कट ऑफ पे वो थोड़ी बहुत ज़्यादा जाने की संभावना यहाँ पर व्यक्त जताई जा रही है।
अगर आप BSR study point के यूट्यूब चैनल के माध्यम से नहीं जुड़े हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लिंक आपको व्हाट्सएप ग्रुप की है जो कि डिस्क्रिप्शन में दी गई है, उसको ज्वाइन जरूर करें। कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आप कर सकते हो अठहत्तर बावन तिरासी पैंतीस उनचालीस, कोई भी क्वेरी वगैरह तो आप पूछ सकते हो। इसके अलावा कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को भी आप बिल्कुल सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं और शानदार अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम साथ।